जय हिंद साथियों, पॉलिटेक्निक प्लस यूट्यूब चैनल के एक और नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आज के दिन जो है बिहार Sbte की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है, जिस नोटिस में आप सभी की आगामी परीक्षा का डेट के बारे में जिक्र किया गया है, एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होगा उसके बारे में जिक्र किया गया है और फॉर्म कब से भरे जाएंगे उनके बारे में जिक्र किया गया है। तो चलिए बिना किसी देरी के आप सभी को लेकर चलते हैं उस नोटिस के दुनिया में और नोटिस पे पढ़ के आप सभी को समझाने का प्रयास करते हैं कि कब से आप सभी का फॉर्म भरा जाएगा, कितना पैसा लगेगा, एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा और उसके बाद आपका एग्ज़ाम कब से होगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आपके सामने जो है राज्य प्रौद्योगिकी शिक्षा परिषद बिहार पटना द्वारा ये नोटिस जो निकाला गया है आपके सामने खुल चुका है। दिनांक जो है पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस यानी आज का डेट है, आज ही के डेट में इस नोटिस को निकाला गया है। प्रेषक जो इसके हैं श्रीमती ललिता सिंह जी, जो कि परीक्षा नियंत्रक है Sbte bihar का। ये नोटिस निकाला गया है सेवा में सभी प्राचार्य के लिए, चाहे वो राजकीय पॉलिटेक्निक के प्राचार्य हो, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक के प्राचार्य हो या फिर निजी संस्थान हो पॉलिटेक्निक का, उन सभी प्राचार्य महोदय के लिए इस नोटिस को निकाला गया है। आइए स्क्रॉल करते हैं और क्या कुछ दिया गया है सब चीज़ को जानने का प्रयास करते हैं। तो जैसे कि आप इसको स्क्रॉल करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पे लिखा गया है सर, विषय में diploma semester second oblique first diploma exam 2022 even old syllabus, diploma semester six diploma exam 2022 even old और न्यू सिलेबस, यानी कहीं ना कहीं सेकेंड सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर के बच्चों के बारे में बात की जा रही है। पीटीडी सेमेस्टर सेकेंड यानी part time diploma second semester diploma exam 2022 और उसके बाद जो है पीटीडी का जो सेमेस्टर एट्थ है उसके बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। यानी कुल मिला के सेकेंड सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर और उसके बाद जो पार्ट टाइम डिप्लोमा कर रहे हैं वैसे छात्र सेकेंड सेमेस्टर और एट्थ सेमेस्टर के बारे में जिक्र इसमें किया गया है। आइए और कुछ देखते हैं और पूरा चीज़ आपको बताने का प्रयास करते हैं। लिखा गया है, महाशय उपरोक्त विषयक निम्नलिखित परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु परिषद की वेबसाइट पर उपलब्ध कराए गए विभिन्न पत्र के निम्नानुसार ऑनलाइन आवेदन भरवा कर उसकी एक छाया प्रति जिस पर प्राचार्य द्वारा अभिप्रमाणित छाया प्रति चिपकाया हो को संस्थान के पास संरक्षित रखे। संस्थान निम्नलिखित तिथि के अनुसार परीक्षा संबंधी कार्य का निष्पादन करे। यानी कहीं ना कहीं इसमें कहा गया है सर सभी प्राचार्य महोदय का कि बच्चे के द्वारा जो ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता है ऑफिशियल वेबसाइट पर भर लिया जाए और उसके बाद उसका एक प्रति जो है अपने पास संरक्षित कर लिया जाए। तो आइए दिखाते हैं सब कुछ कि किस दिन क्या कुछ होने वाला है। यहाँ लिखा गया है सर परीक्षा का कार्य और यहाँ लिखा गया है परीक्षा कार्य की अंतिम तिथि। ये Sbte के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि आप सभी के सारे चीज़ों की शेड्यूल जो है एक साथ जारी कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे लिखा क्या गया है sir, online marks entry of C T, T A और टर्म वर्क। मतलब टर्म वर्क होता है, सी टी होता है, टी ए जो होता है, इन सभी का ऑनलाइन मार्क्स को एंट्री करने का डेट जो दिया गया है सर छः दस दो हज़ार बाईस टू सात दस दो हज़ार बाईस। ये सभी प्राचार्य को कहा जा रहा है कि आप अपने बच्चों का सी सी टी, टी ए और टी डब्ल्यू जो होता है उसको छः तारीख से लेकर सात तारीख तक यानी सात अक्टूबर तक जो है आप किसी भी हाल में ऑनलाइन मार्क्स को एंट्री करा देंगे। उसके बाद दो नंबर में जो लिखा गया है sir, online fee payment by candidate. अभी कुछ दिन पहले एक नोटिस आया था जिसमें पूरा साफ तौर पे क्लियर कर दिया गया था कि जितने भी छात्र आगामी सेमेस्टर का जो फॉर्म भरा जाएगा वो डायरेक्ट जो है गेटवे के माध्यम से जो है Sbte बोर्ड को ही भुगतान करेंगे, न कि कॉलेज में जमा करेंगे। पहले क्या होता था कि आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना होता था, उसके बाद उस ऑनलाइन फॉर्म का एक प्रति ले जाके कॉलेज में जमा करना होता था और उसी के साथ आप सभी को कुछ पेमेंट जो होता है उस पेमेंट को देना होता था। लेकिन इस बार से बोर्ड ने इस बिल्कुल झंझट हटा दिया है। इसमें क्या होता था कि कॉलेज को ज़्यादा भार पड़ता था, तो इस सभी झंझट को हटा दिया गया है और कहीं ना कहीं छात्र जो है जितना उनको फी लगेगा वो ऑनलाइन माध्यम से खुद भुगतान कर पाएंगे। और उसका जो अंतिम तिथि है ऑनलाइन पेमेंट करने का वो है सर आठ दस दो हज़ार बाईस से नौ दस दो हज़ार बाईस तक। उसके बाद बात यह होता है सर कि फॉर्म एग्जामिनेशन फॉर्म भरना कब से शुरू किया जाएगा। तो यहाँ पे आप साफ तौर पे देख पा रहे होंगे लिखा गया है एग्जाम फॉर्म फिलअप। तो एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का अंतिम जो तिथि है सर, यह देखिएगा, यह अंतिम तिथि स्पष्ट यहाँ पर लिखा गया है। तो फॉर्म भरने का जो अंतिम तिथि रहेगा वो रहेगा सर ग्यारह दस दो हज़ार बाईस। तो ग्यारह दस दो हज़ार बाईस से पहले सभी छात्र छात्राएं जो है अपना अपना फॉर्म को जो है फिलअप कर लेंगे। अगला जो बात है sir, admit card downloaded. Admit card जो है कब डाउनलोड होगा ये बहुत बड़ा सवाल है। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का अंतिम तिथि जो रहेगा सर बारह दस दो हज़ार बाईस। देखिए कितना फास्ट फास्ट काम अब हो रहा है। कहीं ना कहीं अब डिप्लोमा में भी आपको इंजीनियरिंग वाला फील आएगा। इतना अच्छा से सभी चीज़ एक साथ में शेड्यूल करके बता दिया गया है। कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है सर यहाँ पे। उसके बाद बात यह होता है कि और भी बहुत सारे होते हैं वहाँ पे जो भी कागजात आपको डाउनलोड करना होता है, जैसे अटेंडेंस शीट, ये कॉलेज वाले को बोला जा रहा है, admit card list, O M R detail एवं अन्य पत्रों का डाउनलोड, ये सारा जो है प्राचार्य महोदय को बोला जा रहा है सर कि जैसे होता है कि बहुत सारा चीज़ डाउनलोड किया जाता है, जैसे कि attendance sheet, admit card list, O M R वगैरह। तो इसको जो है सभी कॉलेज के प्राचार्य महोदय को कहा गया है तेरह दस दो हज़ार बाईस तक जो है आप लोग अटेंडेंस शीट को डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद आगे यदि स्क्रॉल करते हैं तो और क्या कुछ लिखा गया ध्यान दीजिएगा सर। यहाँ पे अगला जो चीज़ है प्रायोगिक परीक्षा एवं टर्म वर्क बाह्य मूल्यांकन एवं ऑनलाइन मार्क्स एंट्री। जैसे कि आपको पता होगा कि अभी नया जो नोटिस आया था उसमें कहा गया था कि प्रायोगिक परीक्षा एवं टर्म वर्क जो है बाह्य मूल्यांकन किया जाएगा, माने बाहर मूल्यांकन किया जाएगा और उसका जो है मार्क्स जो है ऑनलाइन मोड में एंट्री करने का जो तारीख दिया गया है वो है सर चौदह दस दो हज़ार बाईस से लेकर पंद्रह दस दो हज़ार बाईस तक। दो दिनों में जो है सभी कॉलेज के प्राचार्य को कहा जा रहा है कि ऑनलाइन मार्क्स को जो एंट्री कर दिया जाएगा चौदह से लेकर पंद्रह तक कर दिया जाए। उसके बाद आखिरी सवाल, आखिरी बात ये होता है सर कि एग्ज़ाम कब से होगा। तो यहाँ आप साफ तौर पर देख पा रहे होंगे सर थ्योरी एग्जामिनेशन। तो एग्जामिनेशन की बात करें सर तो सत्रह दस दो हज़ार बाईस से लेकर तेईस दस दो हज़ार बाईस के बीच आप सभी के एग्जाम होंगे। और आगे लिखा गया है सर कि परीक्षा कार्यक्रम ससमय दे दी जाएगी।
परीक्षा कार्यक्रम मतलब किस दिन किस पेपर का एग्जाम होगा, इसको जो है ससमय आप सभी को बता दिए जाएंगे सर। आगे और स्क्रॉल करते हैं, कुछ एक दो और पॉइंट है उसको हम पढ़ के आप सभी को बताने का और समझाने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पे आगे लिखा गया है सर, सभी परीक्षा आवेदन पत्र ऑनलाइन ही स्वीकृत होगा। पहले क्या था सर कि बहुत सारे बच्चे जो ऑनलाइन नहीं कर पाते थे तो कॉलेज भी उसका काम कर देता था, लेकिन इस बार से जितने भी फॉर्म भरा जाएगा सब ऑनलाइन ही स्वीकृत किए जाएंगे, ठीक है। और भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको सिर्फ और सिर्फ आपके सामने हम बताने का प्रयास करते हैं, बाकी सब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरा बात यहाँ पे ये है सर कि कितना पैसा लगेगा फॉर्म भरने में। सर इस बार फॉर्म फी चेंजिंग हुआ है फिर वही है, तो मैं बता दूं आप सभी को कि इस बार भी कोई चेंजिंग नहीं किया गया है, जो पहले फॉर्म था वही फॉर्म फी आपको अभी भी लगेगा। यहाँ देख पा रहा हूँ कि लिखा गया है सर, परीक्षा शुल्क एस सी एस टी निःशक्त एवं छात्राओं से सात सौ पचास रुपये। एस सी एस टी के छात्र या फिर किसी भी कैटेगरी के छात्राएं हैं उनको जो है सात सौ पचास रुपये देने पड़ेंगे। अन्य जो छात्र है किसी भी कैटेगरी से आते हो उनको जो है एक हज़ार रुपये जो है प्रति छात्र देना पड़ेगा एग्जामिनेशन फी के तौर पे, जिसे सेंटअप योग्य छात्राओं द्वारा परिषद का पेमेंट गेटवे Sbte के माध्यम से सीधे परिषद में जमा करना होगा। जो भी मतलब फी है आपका सात सौ पचास रुपया या फिर एक हज़ार रुपया, इसको जो है आपको कॉलेज के प्राचार्य को नहीं देना है, बल्कि इस फी को जो है डायरेक्ट जो है आप वहाँ से गेटवे के माध्यम से जो है कहीं ना कहीं ऑनलाइन मोड में आपको सबमिट करना होगा पैसा को, ठीक है। अ, मेरे हिसाब से इतना ही जो बातें थी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, तो होपफुली आप ये वीडियो समझ पाए होंगे और जान पाए होंगे कि कब से आपको क्या कुछ होने वाला है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो को पसंद आया होगा। पसंद आया तो आप इसी तरह से पॉलिटेक्निक के और भी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए और पॉलिटेक्निक प्लस के फैमिली के साथ जुड़ने के लिए दिल से धन्यवाद। जय हिंद।